नमस्कार दोस्तों, आप सभी के लिए बहुत बड़ी गुड न्यूज है because friends आज की यह लेटेस्ट भर्ती इंटेलिजेंस ब्यूरो के अंदर आ चुकी है, जो कि 2023 की बिल्कुल सरकारी गवर्नमेंट नौकरी रहने वाली है और आप ऑल इंडिया कैंडिडेट्स इसमें अप्लाई कर सकते हैं। सो आप भारत के किसी भी राज्य से बिलोंग करते हैं, चाहे आप मेल हैं या फीमेल, आप ऑल इंडिया कैंडिडेट्स इसमें अप्लाई कर सकते हैं और यह भर्ती केवल आप सभी के लिए 10वीं पास रहने वाली है। सो दोस्तों, यहां पर आप सभी के लिए दो तीन प्रकार के पदों पर यह notification जारी कर दिया गया है। सो आप इसको जरूर लास्ट तक देखिएगा और इस भर्ती के लिए जरूर अप्लाई करेगा। यहां पर सैलरी भी आपकी साठ हजार रुपए पर मंथ रहने वाली है और इंटेलिजेंस ब्यूरो यानी खुफिया विभाग के अंदर आपकी जो है बिल्कुल सरकारी नौकरी रहने वाली है। सो दोस्तों, यहां पर इन्होंने डिटेल्स वाइज कुछ ब्यूरो दे रखे हैं, कौन से ब्यूरो के अंदर कितनी वैकेंसी है। जैसा कि आप देख सकते हैं ये अहमदाबाद का ब्यूरो है, इसके अंदर टोटल यहाँ पे सैंतीस वैकेंसीज आ चुकी है और यहाँ पे चार वैकेंसीज आ चुकी है। ऐसे ही दोस्तों इन्होंने सभी ब्यूरो की यहाँ पे डिटेल वाइज दे रखी है। आप राजस्थान के अंदर जो ब्यूरो है उसकी भी वैकेंसी दे सकते हैं। जैसे यहाँ पे राजस्थान में जो जयपुर का जो ब्यूरो है उसमें हिंदी की वैकेंसी आ चुकी है, आपको हिंदी का नॉलेज होना चाहिए। आपके जो है टोटल तीस वैकेंसीज यहाँ पर आ चुकी है। सो और भी दोस्तों यहाँ पर अगर राजस्थान के अंदर कोई ब्यूरो है, चाहे महाराष्ट्र है, गुजरात है या यहाँ पे जो है मध्य प्रदेश है, सभी के अंदर वैकेंसी काफी सारी यहाँ पे हैंडसम आ चुकी है। सो अब बात की जाए आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया की और आपकी संपूर्ण जानकारी की। सो दोस्तों उससे पहले अगर आप रोजाना ऐसे ही सरकारी गवर्नमेंट नौकरी की अपडेट सबसे पहले पाना चाहते हैं तो हमारे इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिएगा। सो आप देख सकते हैं सैलरी आपकी इक्कीस हजार सात सौ रुपये से लेके sixty nine thousand one hundred rupees रहने वाली है। और ये दोस्तों सैलरी सिक्योरिटी असिस्टेंट और एग्जीक्यूटिव यहाँ पे उनके लिए रहने वाली है। दो नंबर पे आपकी वैकेंसी है एमटीएस की, जिसके अंदर आपकी सैलरी छप्पन हजार नौ सौ रुपये पर मंथ रहने वाली है। सो अब बात की जाए आपकी एजुकेशन क्राइटेरिया की। सो दोस्तों आप इसमें दसवीं पास है तो अप्लाई कर सकते हैं। इन्होंने साफ साफ दे रखे है, अगर आपने भारत के किसी भी राज्य या किसी भी बोर्ड से किसी भी जगह से अगर दसवीं पास करके तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं और इस सरकारी नौकरी को आप जो है आसानी से ले सकते हैं। सो इसके लिए आपकी उम्र 18 से लेके 25 साल तक होनी चाहिए। आप 18 के हो चुके हैं और 25 साल से अगर एक दिन भी कम है तो भी दोस्तों आप इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं। सो अगर आप रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको कैटेगरी वाइज यहां पर छूट भी मिलने वाली है। ओबीसी, एससी, एसटी कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पे दोस्तों तीन साल की छूट दी गई है। वहीं अगर आप और भी आप जैसे कि पीडब्ल्यूडी है या हैंडीकैप्ड कैंडिडेट्स है तो आपके लिए अलग से यहाँ पे छूट रखी गई है। सो दोस्तों अब बात की जाए आपका कैसे यहाँ पे जो है सिलेक्शन होने वाला है। सो सिलेक्शन आपका एग्जाम के आधार पर होगा। एग्जाम में भी आप देख सकते हैं आपका इंटरव्यू भी रहने वाला है और आपका जो है यहाँ पे नॉर्मली एक टेंथ पास लेवल का एग्जाम रहने वाला है, यानी आपके जो आठवीं दसवीं में जो क्वेश्चन होता है उन्हीं के आधार पे एक छोटा सा एग्जाम होगा और उसी के आधार पे आपके जो है सिलेक्शन होने वाला है। वो भी दोस्तों यहाँ पे जो है लमसम दो हज़ार पदों पे यह notification जारी कर दिया गया है। सो इसके लिए आपका जो है फॉर्म फीस है केवल यहाँ पे दोस्तों चार सौ पचास रुपये रखा गया है और आप जो है यहाँ पे आसानी से अप्लाई कर सकते हैं। सो दोस्तों अप्लाई आपको यहाँ पर केवल ऑनलाइन मोड में ही करना है। ये आपकी ऑफिशियल वेबसाइट है W W W dot N C S dot G O V dot in. यहाँ पर जाके आपको ऑनलाइन आवेदन करना है। आवेदन इसके ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके हैं, इक्कीस एक दो हज़ार तेईस से इनके स्टार्ट होने वाले हैं। सो दोस्तों अभी तक आवेदन स्टार्ट नहीं हुए हैं। इक्कीस जनवरी दो हज़ार तेईस से लेके दस फरवरी दो हज़ार तेईस तक इनके ऑनलाइन आवेदन मांगे गए हैं। सो आप जरूर अप्लाई करिएगा। अब बात की जाए आपका एग्जाम में क्या-क्या आने वाला है, सो वो भी आप देख सकते हैं। यहाँ पर आपका जो जीके वगैरह रहने वाला है, नॉर्मली रीजनिंग रहेगी, नॉर्मली इंग्लिश रहेगी, इन सभी के आधार पर दोस्तों आपका यहाँ पे जो है सिलेक्शन होने वाला है। इस एग्जाम को आप अगर पास करते हैं दोस्तों तो आप दो हज़ार तेईस में दसवीं पास होने के बावजूद भी आप इस सरकारी नौकरी को जो है प्राप्त कर सकते हैं। सो आपको ऑनलाइन आवेदन करना है। चौदह फरवरी दो हज़ार तेईस आपकी लास्ट डेट है और आप यहाँ पे जो है आसानी से इस नौकरी को पा सकते हैं। सो दोस्तों आज के लिए धन्यवाद।